जी, स्वामलेकुम दोस्तों, मैं आपका भाई, आपका दोस मौमल वसीम, लहूर से उमीद करते हैं, आप तमाम दोस्त खैर-खैर ये से होगे, आपके बढ़ भी ठीक ठाक होगे, वेलकम करते हैं, अच्छा बढ़ में आपका एक और नहीं वीडियो के साथ, आज की वीडिय चोटा सा टॉपिक, बहुत आहम टॉपिक, लाव बढ़ के उपर, तो लाव बढ़ का एक पेर हमने भी मगवाया है, दुबारा से लाव बढ़ में हम इन हो रहे हैं, और इन्शाल्ला ताला मोटेशन पर काम करेंगे, लोकली बढ़ पर हम काम नहीं करेंगे, क्योंकि लोक लोकली बढ़ का हमें फाइदा भी कोई नहीं है, और जो रीजन है, मैं आपके साथ वो भी शेर कर देता हूं कि वज़ा गया है कि हम तुबारा से लाव बढ़ में भी इन हो रहा है, और क्यों हो रहा है, तो सबसे पहले जो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को बना देते हैं, दिखा देते हैं, हमने यह चेंजिन किया है, और इसका मकसद क्या है, और बिन अड़ आइम जाए कि चलते हैं वीडियो के लिए। जी दोस्तों तो सबसे पहले आपको दिखा देते हैं चेंजिंग हमने की है कि ये वाला केज आपको यहां पर नजर आ रहा है पहले ये वाला केज हमारा यहां पर होता था और ये वाला केज हमारा यहां पर था और साथ ये वाला जो केज था यहां पर पढ़ा था ये जहां पे जो पानी वाला ननका लगए इसके साथ में हमारा ये वाला बड़े वाला केज बढ़ाता है फोर पोशन वाला ये छे वाला केज हमारा यहां पे था ये वाला केज हमारा इस जगह पे था इस केज को इस जगह पे रखने का मकसद क्या है रीजन क्या है आपको मैं वो भी लग रहा था क्योंकि यह वाला जो केज है यह ऊपर है थोड़ा उच्छा है यह वाला केज नीचा यहाँ पे आपको इदोनों बೀन कोई उपर नजर आ रहा होगा। इस वज़े से हमने वह वाला केज यहां पे रक दिया है। और चेंजिंग में हमने K. की कि इसे भी आएगा हमें में सारी इसकी जो सुटवेशन हमें साफ नदर आती। इसी तरह यहां पयए यहां पर हम ने किया यह जोमी जार्म कराए अंडर आते रहें धरुए यहांभी आ ुhing नदर आ ऱे के भाल तो को और आपको नदर आ रही है ुहित्य कि यहां उभा है उन्हाद हो आपको नदर आ रही हो गी है और फिमेल बार बेटनीं इसे xamu मेरा इसनाल स्वक्रहेद इसे हम पास की जैसे हैं तो या इसलेगा indeed बड़ी मुश्किल आ रही थी, अभी ये देखो ना, मैंने अभी सफाई नहीं की, अभी मैंने करनी है, मैंने का पहले मैं आपको दिखा दू, उसके बाद मैं करूँगा, ये देखें, आपको पीछे एक गंद नजर आ रहा हुगा, जो गोर्डियन ने हमने जो ये छोड़ी ये है कि मैं सेट अप आपको भी पता है कि मैंने ये दुकान में लगाया हुआ, ये पीछे आपको बैनर भी नजर आ रहा होगा, ये कॉम्पनी का बैनर लगा हुआ है, और इन्शालला तलह इसको मजीद आगे बढ़ाना भी है, तो इसी तरह जो है, इसमें मजीद जो है क मेल मैंने छोड़े थे, उसके बाद मैंने इनको फीमेल दे दी, फीमेल देने के दो दिन के बाद मैंने बॉक्सल का आगे अंदर नेस्टिंग भी फैंक दी है, ये देखें, नेस्टिंग भी मैंने थोड़ी फैंकी है, यहां पे भी नेस्टिंग फैंकी है, यहां पे भी पने ऩरी पीज़ Toosy hold double डाने का मकसद अभी यह ब्रीडिंग के लिए मेरा यह मकसद नहीं एंप यह सारे जो जितने भी एपीस यह सब भी मेरे जो जो सटायर्ट हुएं मेल जितने बी यह सारे मेल मेरे सेट अरश नला के यह फस्ट को तर अबर डीडolा लिए ८ोप सिर्फ और सिर्फ इनको प्रैक्टिस होगी बॉक्स के अंदर जाना कैसे बॉक्स बाहर कैसे आना नैस्टिंग किस तरह से लेके जानी है नैस्टिंग क्या करनी है फिर जिस तरह हमारा सीजन स्टार्ट होगा यह हमें तंग नहीं करेंगी वरना होता क्या है कि जो फस्ट बढ़नाब्स है उश्याल fays को थो जा हैं मैं उसक्ति हता है उसका दोबारा से ने को बार ना इन इनको पहले इस तरह से ये प्रैक्टिस हो जाएगे, इनके बॉक्स उतर जाएगे, आगे इंशाला आपको भी पता है कि जिस तरह ये सीजन स्थार्ट होगा, पिर दुबारा से इनको बॉक्स लगेंगे अभी इस सीजन स्टार्ट होने में भी एक डेर से दो महीने इनको रेस्ट मिलेगी उसके बाद दुबारा से इनको बॉक्स लगेंगे इन्शाला तब तक जो है कि यह बिलकुल अपने यह 10-15 दिन के अंदर अंदर यह सीख जाएं यह बोलो जो पिर है इसमें मेल फरस्ट टाइमर है , फीमील है पराणी बॉर है मेरे इस प्राइ परीडर मेरे मैठाशाला तेजा यह बुए पर प stri subject я वह बो फिर हैité और के जिया है इस पराइए कर दिदिए और जारम उन्हें आपको भी ब्ता देता हूं असल में यह वली जो फीमेल मैंने यहाँ पर छोड़ी है यह सबसो परानी मेरे पास फीमेल है यह तीन साल से अब ज्यादा इसकी एज है माशाला से मेरे पास तीन साल तकरीबन हो गए यह मेरे पास ब्रीड कर रही है और ये फीमेल लगी हुई थी जिस मेल के साथ ये इसी केज में थी जो पुरानी मेरी पिछले साल की वीडियो जो मेरे जो चैनल पर मैंने रखी हुई है डाल दी थी उसमें ये वाली फीमेल के साथ ग्रीन का मेल ही लगा हुआ था यहाँ पे इसी केज में इसने ब्रीड की थी मेरे पस अब इसको मैंने यहाँ पे छोड़ा था इस केज में तो यह बड़ा तंग कर रही थी यह बार बार उस तरफ जा रही थी क्योंकि इसका मेल वो मेरे पस जो यहाँ पे बैठा हुआ मैंने यहाँ पर छोड़ा यह उसके साथ टैज दोबारा होने के कुशिश का रही थी यह बार-बार उसके जाली के साथ लगती थी गेज में एक साइड पर लग करना तो बैठी रहती थी यह बड़ा तंग का रही थी मुझे इस वज़ा से मैंने इस पेर को यहाँ पर छोड़ दिया है इस पेर को मैंने यहाँ पर छोड़ दिया है इसके साथ भी मैंने यलो का मेल लगाया हुआ है यहाँ पर यह यलो का मेल इसके साथ छोड़ा है परानी ब्रीडर फीमेर है इन्शाला ताला इस सीजन में भी यह चलेगी और इसने मशालल से सबस्पे ज्यादा मेरे पास जो ब्रीड दी Süार गौर्डियैन में इस फिमेल ने दी थी तो ये जो मकस्द है मैंने आपको बता दिया है क्यों मैं ये केज अभी क्यों लगाए है और केज यहां पे रखने का मकसद गया अच्छा केज यहां पे रखने का जो मकसद है और शीषई का डिर्वादा लगा हूँ उसके रोश्णी डिरैक्ट-ली अंदर आती है अभी सारी लाइटें ओफ है दूप है अभी तीन बजे का टाइम है और माशा-اللہ से आप देख लेए इनुकुल बेहतरीन मिल रही है कुई इन्देरा नहीं है किसी किसम कि उरुटामिय क निर क्विटामीन only गारा की कमी जो है कि वो नहीं होगी जितनी रोशनी इनको चाहिए उतनी इनको मिल drawn यह माशाला से अच्छा जी आप चलते हैं वीडियो के तरह जो हमारा आज का टॉपी का लव वर्ड के उपर लव वर्ड का हमने मगवाया है पेर यह आपको ग्रीन फिशर नजर आ रहा होगा यह वाला जो लाइट कलर में है जो उपर वाली साइड पे यह वाला मेल है और जो नी जिसमें डैक कीनो का मेल था और अलबाइनो रेड़ा इसकी यह वाली फीमेल थी और इसके साथ पार बिलू अपलाइन का एक पेर था अच्छा यह वाले मैंने तीन पेर मगवाय थे एक दोस्ते तो गर्मी की बज़ा से लाते हुए उस बंदे से थोड़ा सा जो है के वो ग अक्सान जो हमारे पास आते हो गया उसके बाद मैंने यह वाला एक फिशर का पेर मगवाया यह आपको देखने में बिल्कुल सादा फिशर लाग रहा होगा कि ग्रीन फिशर का पेर है अच्छा इसमें यह जो मेल है यह है जनाब सपलिट ऑपलाइन सपलिट बिलू उनों में से कौन सा इसमें जहीं पता नहीं अभी यह टेस्ट बिरीडिंग के पता चलेगा कि सपलिट में यह जो होती है कि यह आपको देखने पड़ती है ब्रीडिंग के बाद अच्छा लाव बर्ड का जो प्राइज आज तक आपको भी पता कि काफर डाउन हुआ हुआ इस वज़ा से हम ने यह वला पैर मगवाया है ताकि हमारे पास इन्शाललाम नेक्स सीजन में उमीद है, चांस बहुत चार्ट है। हमारे पास इन्शाललाम से तरहे पेल फैलो भी आएगा। ब्लू पेल फैलो खूह और ग्रेन पेल पैलो या पहल बहुत थो शब लेकिमेल में आपको भी पता है कि इस 착्राईक में चीज़ा पता है नहीं होता बेजाерш उनकी तहसे सकती है पू fait फिमेल शायद इसके पॉल में भी रिंग डुला ओघ और इसका वो सी दोस का रिंग डुला हुँआ फ्सक्त हूं इसिसे मैं ले आई है अब इस बंदे के इतबार पर मैं लेके आई हैं बाकि लगा बेतर जाकर इन्शाला तला जो भी result आएगा इसका वो आपके साथ जरूर शेयर करेंगे यहां पे हमारे पास love bird के पेर चलेंगे इन्शाला तला यहां पे भी मैं आपको थोड़ी सी setting समझा दूँ दिखा दूँ यहां पे हमारे पेर चलेगा love bird का रही है तो मिल जाएंगे अभी सीजन से पहले पहले अगर किसी ने वह लगाने है तो आपके लिए बेतरीन ओफर है प्राइज में आपको बता दूँगा प्राइज बहुत रीजनेबल है क्योंकर मैंने आज तक जितने भी पेर सेल की तो यह सिर्फ लास्ट चार पेर में रे रेपस पड़े है यह फीमेल है यह बीफी मेल है एपको दिखा दूँ आपको आइडिया हो जाएगा यह देखें निए फर्स्ट वाली यह लाइड है सेकन्ड वाली ब्लैक अड में तीसरे नंबर वाली पी ड्रेड में और जो मेल के साथ वाली जो बलैक एड्र में फीमर बैठी है वो वाइड चेस्ट में है सारे मेल बैठे है इसमें वॉइड चेस्ट वाला मेल जो है सेल अट पहले सही चुक अगा है मैं आपको पहले बता दूं के बाद में दोस्ट ये ना कहें कि यार हमें यही चाहिए इसमें जितने भी रेड डेड परफल चेस्ट वाले मेल बैठे हैं ये सदी फिर सेल है इसमें एक दो तीन चार पांच छे मेल है जो इस टेम पे अवेलेबल है सेल के लिए वाइड चेस्ट वाला जो मेल है हमारे एक एसमामभाद के बहुत अच्छे दोस्ट है हमारे सब्सक्राइबर भी है बहुत पराएबर हैं और बहुत पराएबर है हमारे पहले नाम भी लेना चाहूँ हमारे मैं वीडियो में उनका नाम भी लेना चाहूँगा तारिक उनका नाम है माशाला से और रिटायर ओफिसर है गौर्मेंट के तो माशाला से उन्होंने ये वाले पेर हैं मेरे पास दो रख हुआ हुए हैं इसके साथ फीमेल कोई भी उनने का अड़ेस्ट करके हमें दे दिजिएगा और मेल कोई भी परपल चेस्ट बिरेड ऐड वाले हमें दे दी जिए खा मैने आपको पता हैं कहां कre पव्यार होगाई उन में चार मेल आ जाएं गिझा तो आप इनमेंसे कोई भी आप स्लेक्ट कर सकते हैं नंबर मैंने में अधिया वीडियो में मुबाइल की बैटरी भी जो है मेरे वो बिल्कुल डाट हो चुकी है जो बड़ हमारे पास पौर सेल इस ताम पर वेलेबर वह आपको मिन सकते हैं अगर आपको चाहिए तो आप हमसे रफ्टा कर लें यह दिया है इन्शालला इसकी जो भी डीडिंग आई जो फ्रोग्रस मारे पास आए वो आपके साथ शेर होती रहेएगी क्योंकि आपको और हमारा साथ इसलेख जब तक जब तक जिरूर निभाएंगे क्योंकि आप बोस्त हम हमारे साथ इतनी वह्वावत करते हैं तो हमारा भी काम है के आपको इक अच्छी चीज़ अच्छी इंफॉर्मेशन दीज़ घरतरे characterization zo क cinnamon cream भी होती है या भलत अलब बड़ाए होता है तो हमें हमारी होस्ता ही होती है और उसे हमें जो है के सीखने को भी बड़कुछ मिलता कि नेक्स जो भी हम वीडियो बनाए किसी टॉपिक में बनाए तो उसका भी हमें पता होना चाहिए कि यार हम नेक्स वीडियो इस टॉपिक में बनाना चाहते हैं तो यह दिया आज की वीडियो वीडियो अच्छी लगी तर वीडियो को लाइक करिए करें चैनल को सब्सक्राइब करें दोस्तों को शेयर करें मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक के लिए दा आपेज